आप सबको मेरी ओर से कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर आप सभी का एक नए ब्लॉग में। और सबसे पहले माफ़ी चाहूँगी, मेरी एक बहुत ही प्यारी सी आंटी जी हैं उनसे, क्योंकि मुझे पता है ब्लॉग लास्ट में कोई देखता है कोई नहीं देखता है, तो इसलिए ना आज ही आपसे माफ़ी मांगती हूँ, हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ जो मुझसे गलती हुई है। बच्चों का जन्मदिन था अन्नू और तन्नू, छः अगस्त को था, नहीं विश कर पाई, भूल गई थी, सबसे बड़ी गलती थी, भूल गई थी, स्क्रीनशॉट लेकर के रखा था उसी टाइम का, पर भूल गई थी। माफ़ी चाहती हूँ दिल से और आशा करती हूँ इनसे भी कि मुझे माफ़ कर देंगे। और इनके बच्चों को मेरी ओर से जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं, लेट विश करने के लिए सॉरी। और आज का जो ब्लॉग है ना वो मैं घर से स्टार्ट कर रही हूँ। जैसे कि आपको मैंने बताया था ब्लॉग में कि हमारे जो है वो लिपाई पुताई का काम चला हुआ है और पेंटर बने हुए हैं पतिदेव जी, तो इसी के सिलसिले में जो है ना आगे की जो कड़ी है वो दिखाती हूँ मैं आपको, कितना हमने लिपा है, कितना नहीं लिपा, कितना बचा है। और चेतन बोल रहा था बाहर से हट गया, मम्मी आप बोलते लिपा बोल रहे, तो मैं अपने गांव की भाषा में बोल रही थी लिपा थी ना घर को मेन वो वहाँ पे अभी हमने जो है वो पेंट कर दिया है। और जो बोरियाम बस्तारम है ना वो यहीं पे पड़ा हुआ है, ना कोई चीज़ हमने सेट की हुई है ना कुछ नहीं है। देखिए सब कुछ ऐसे का ऐसे बिखरा पड़ा हुआ है। और आज जो है लिपाई करते करते हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। और देखिए बाहर से ना सलाब आ रही है, कितनी सलाब आ रही है कमरों में, है ना। ये जो नीचे नीचे की है ना ये सारी सलाब है। तो मैं तो सारा दिन ना मेरा तो लग जाता है जो पतिदेव जी बिखेरते हैं उसको समेटने में। और ये जो लिपाई का काम है ना ये कर रहे हैं पतिदेव जी। लिपाई करते करते देखिए हमें क्या मिला है, अखरोट ये मिले हैं हमें हमारी माता जी के कमरे से। ये ना तोड़ करके देखते हैं इनके अंदर है कुछ की नहीं है। तो आज ना मैं बड़ी दुखी हूँ। क्यों दुखी हूँ? क्योंकि एक तो है ये देखिए यहाँ पे वंशु बीमार हो गया हुआ है, कल रात से बीमार है। और जब बच्चे बीमार हो जाते हैं ना तो मुझे बड़ा डर लगता है। और दूसरे मैं इस बात से दुखी हूँ कि ये जो काम था लिपाई का ये अंदर अंदर पतिदेव जी ने कर दिया है ख़त्म। ये देखिए पीछे से। और मेरी जो बारी है ना अब वो क्यों क्या लगाई है करने को, मैं कबाड़ उठाने वाली हूँ, यानी कि घर में जो कचरा बचा हुआ है झाड़ने के बाद में तो मैंने वो उठाना है। और पतिदेव जी देखिए कितना प्यार से आराम से फ़ोन में लगे हुए और आराम फरमा रहे हैं। आपको दिखाती हूँ बाहर बैठे हुए, यहाँ से नहीं दिखाई देगा, बैक कैमरे से दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर नीचे जो है पतिदेव जी आंगन में बैठे हुए, अंधेरा हो चुका है और बड़ा आराम फरमा रहे हैं, फ़ोन देख रहे हैं। और साथ में मैंने इनको काम दिया हुआ है लहसुन प्याज छीलने का कि आज आपने बनानी है खिचड़ी, तो मेरे पतिदेव जी खिचड़ी बनाएंगे। पतिदेव जी ठीक है ना खिचड़ी बनानी?
हम्म तैयार।
ठीक ना खिचड़ी बढ़िया बननी नहीं बनाई देनी तुसा?
हम्म। और
आज ओगी बनाई दियो है ना। तो बोल रहे कि बढ़िया है सब कुछ।
हाँ। क्या करेगा?
तो मेरे पास यहाँ पे सारा जो भी है ना वो कबाड़ उठाने को है और मैं लगी हूँ सुबह से। जैसे जैसे पतिदेव जी कमरों की लिपाई कर रहे थे ना तो वैसे वैसे वहाँ पे कूड़ा था, तो मुझे सेटिंग का काम दिया हुआ है और इन्होंने जो है तो लिपाई का काम किया हुआ है। और मेरे यहाँ पे ना दुनिया भर का कूड़ा है। आपको पता ही है फ्रेंड, जब कच्चे मकान होते हैं ना तो उनमें धूल मिट्टी बहुत ही ज़्यादा होती है। तो मैं कर रही हूँ साफ सफाई इसकी। और पतिदेव जी ने कहा हमें कि अब ना मैं बना लूँगा रोटी और तू जो है बोलते हैं ये सफाई कर ले, नहीं तो कल वीरवार है तो कल हम जो है ना अपने फर्श में गोबर और मिट्टी नहीं लगाते, लीपते नहीं है, तो इसी के चक्कर में मैं अभी लीप रही हूँ। ये देखिए लिपाई के बाद जो है फाइनल लुक इसका कुछ इस तरह का है। और इसका जो फर्श है ना ये नीचे वाला, ये भी मैंने लिप दिया है गोबर और मिट्टी के साथ में। और हाँ, मुझे किसी ने कहा था कि आप ना होम टूर करवाइएगा, तो वैसे तो मैंने होम टूर की जो वीडियो है ना वो डाली हुई है, पर अगर आप चाहते हो कि मैं फिर से दोबारा से कराऊँ तो किसी दिन करवा दूँगी। आजकल नहीं करवा सकते हैं क्योंकि आजकल तो कुछ देखिए इस तरह की कंडीशन है, क्योंकि सामान ना अभी इधर उधर बिखरा पड़ा हुआ है और पूरी तरह से सेट नहीं हुआ है कुछ भी नहीं। और बाहर का जो है ना वो अभी लिपने के लिए बारिशें जो रुकने का नाम नहीं ले रही है, लगातार बारिश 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 हो जा रही है। तो बाहर देखते हैं जब मौसम खुल जाएगा ना तब लिपेंगे। और ये वाला कमरा जहाँ पे हम सोते हैं इसको भी नहीं लिपा हुआ है, क्योंकि बीच में फिर पतिदेव जी चले गए थे काम पर और <clears throat> जाना पड़ता है ना, घर पे भी नहीं रह सकते हैं, दिहाड़ी लगाना बहुत ज़रूरी होता है। और घर के खर्चे चलाने के लिए बच्चों की फ़ीस होती है, हमारे कुछ खर्चे होते हैं, मतलब छोटी मोटी ज़रूरतें होती है, सबकी होती है, तो जाना तो पड़ेगा ही। और ये ब्लॉग पता नहीं कब का है मेरे पास में, आजकल जो है ना वीडियो को एडिट करने का टाइम नहीं लगता, तो कुछ एक क्लिप्स ऐसी होती है ना जो आगे पीछे आगे पीछे हो जाती है, तो आप लोग मुझे माफ़ कीजिएगा। और कल मेरे भैया के बच्चे का बर्थडे भी था, उनको भी विश नहीं कर पाई, सॉरी, माफ़ी चाहती हूँ, क्योंकि <clears throat> जो क्लिप मैंने बनाई थी ना वो क्लिप मेरी गायब होगी कहीं, पता नहीं कहाँ चली गई। मुझे बड़ा दुख हुआ क्योंकि मुझे ना मैसेज करने का भी टाइम नहीं लगा, तो मैंने सोचा था कि मैं वीडियो में बोलूँगी पर वहाँ पे भी टाइम नहीं लगा। और आप सभी लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और साथ में कहना चाहूँगी कि मुझे किसी ने किसी ने क्या मतलब कई लोगों के मेरे पास मैसेज आए कि आप ना शॉर्ट्स वीडियो डाला करो। पर फ्रेंड्स आपको पता है ये जो हमारा चैनल है ये शॉर्ट्स का नहीं है। और जिसका जो कंटेंट होता है ना वो उसी के हिसाब से करना पड़ता है। हाँ अगर कभी लगा कि अलग से चैनल बनाएँगे तो शॉर्ट्स का अलग से बना लेंगे, पर आपको पता है दो दो चैनल पर काम करना मेरे बस से बाहर है। माता रानी, मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ, इतना कहूँगी ना कि पता है आपको, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने दो दो चैनल खोले हुए और लेडीज़ होकर के स्ट्रगल करते हैं, पशु पालते हैं, फिर भी दो चैनल चलाते हैं, पर मैं नहीं कर सकती हूँ, सच्ची बात है, मुझसे नहीं होता। और आज जो है ये जो क्लिप थी ये कल तीन चार दिन पहले की थी, आज है शुक्रवार, तो थोड़ी सी क्लिप आज उसमें ऐड कर रही हूँ। तो आज ना चेतन के पापा नहीं आए आए थे पर वो गए दीदी के घर में, यानी कि हमारी ननद के घर में, और गांव पे नहीं गए थे वो आज, क्योंकि सुबह बहुत बहुत बारिश थी और उनका काम होता है पेंट करने का। तो आपको बताइए कि बाहर जो है ना पेंट करना बड़ा मुश्किल होता है जब बारिश होती है। और मुझे किसी ने कमेंट किया था कि आपके पति को हिंदी नहीं आती है क्या? तो जी ज़रूर आती है। और मुझे बताना कौन कौन लोग ऐसे, याद आया, कौन कौन लोग ऐसे हैं जो मेरे पतिदेव की भाषा नहीं समझते हैं, पहाड़ी भाषा, मुझे ज़रूर बताना, मैं ज़रूर चेंज करूँगी, कोशिश करूँगी। छोटा सा प्रयास होता है आप लोगों तक पहुँचाने का, बाकी तो आप जानो, सपोर्ट आप करते हो, पर मुझे पता है कि आप जो है ना बहुत सारा सपोर्ट करते हैं। फिर ज़्यादा बात नहीं करूँगी और माफ़ी चाहती हूँ जिसके भी बर्थडे पर उनको विश नहीं कर पाई। एक आंटी के बच्चे हैं तो हमारे भी कुछ लगते होंगे, मेरे भैया का बेबी है, उनको भी विश नहीं कर पाई, माफ़ी चाहती हूँ दिल से। और आप सभी लोग भी दुआ दीजिएगा उनके लिए बहुत सारी कि इस टाइम ना बाहर से आते हैं तो एलर्जी के कीड़े होते हैं ना, इधर उधर से लग ही जाते हैं कहीं ना कहीं। तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है ना वो यहीं तक है। फिर याद करके बताइएगा कितने लोग ऐसे हैं जो मेरे पतिदेव जी की पहाड़ी भाषा नहीं समझते हैं। मेरे पतिदेव जी की भाषा समझ नहीं आती, मुझे भी नहीं आती, मैं भी परेशान हो जाती हूँ कभी कभी कभार कि क्या बोले जा रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। जो हिमाचल से हैं या कई अदर लोग हैं समझ जाते होंगे, पर आपने सही कहा है कि कई लोग ऐसे हैं जिनको नहीं आती होगी समझ में, तो कोशिश करूँगी उसको बदलाव लाने की। आज के ब्लॉग में बस इतना ही। जय माता दी, बाय बाय।